नमस्कार लाइव लगतार में आपका स्वागत है कोच का चहरी से जुड़ी प्रमुक खबरों के साथ हम एक बार फिर हाजिर हैं जारकंड उचन्याले समेत विभिन न्यालेओं में आज किन प्रमुक मुद्दों पर सुनवाई हुई इस बारे में जानकारी देने के लिए हम अबर तरफ चर्चा हुई लोवर जुडिशी सरलेकर और देश की सीर्ष रजालात तक यानि सुप्रीम कोट तक यह मामला सुर्क आज चर्चा का विश्य रहा धनबाद के एडीजे एट उत्ताम आनन जिनकी कल संद हास्पत इस परिस्तितों में मृतियों हो गई थी उस मा लिए माल के इस मामले में या हीआ जिसके बाद द्हानबाद के एक सस्पी और राज के ढीजी सपी तक को तलब किया गया और फोरी таких पन दूरान काफी गंभिर ्टिपनि की हां यहां कहा है की हो कि जर्खंड में और लोज राज्य और से राज्य हैं जहां पर एक वक्त के प्रति और निया अधीजों को चूने की या फिर उन्हें उनके साथ किसी तरह का प्रतिकार करने की अपराधि घटनाओं को अंजाम देने की कोशिश नहीं करते थे लेकिन राज में अपराधियों का मनोबल इतना बढ़ गया है कि जज को भी नहीं छोड़ा जा रहा है और यह एक बेहधी दुर्भागपूर्ण घटना है और इससे हसाबित होता है कि राज में लौ और पूरी तरह से द्वस्त हो चुका है इसके बाद रेमडी सीविर मामले में भी जारखंड हाई कोट में सुनवाई हुई और सुनवाई के दौरान काफी असंतुष्टी जाहिर की नियाले ने अब तक की जो जाच हुई है एसाइटी जिस तरह से जाच कर रही है और यहां तक कहा हाई कोट ने की एक प्राइवेट अस्पताल को जहां से रिमडी सीविर की डोज निकले थे उसे बचाने के लिए रिम्स की तरफ अब इस पूरे जाच का रुख मोडा ज बताया सरकार के इस तरह से जो जो कारवाई की गई है उन सारी चीजों को बताया जिस पर नियाले ने संतुष्टी जाहिर की लेकिन नियाले ने ये भी कहा कि अगर कोट को कभी भी लगेगा कि जांच में कोताही बढ़ती जा रही है तो यह पूरा मामला CBI को दे दिया जा हुआ इस मामले में नियाले ने एक सप्ताबाद की तिति माफ कीजेगा इस मामले में नियाले ने सुनवाई करते हुए जो इस मामले के जितने भी दस्तावेज हैं मूल दस्तावेज उनको डीजीपी को कहा है कि वह आप नियाले के समख्ष जमा करें और प्रार्थी यानि कि याचिका करता जो इस मामले में है रूपा तिर्की के पीता वो अपने अधिवक्ता के माध्यम से इस याचिका की कौपी CBI को दे दे तो ये एक तरह का इंडिकेशन हम समझ सकते हैं आफ रिकॉर्ड ये सारी बातचीच जब हो रही थी तो प्रार्ति के अधिवक्ता के दौरा ये बताया गया था हमें कि ये इंडिकेशन हो सकता है लेकिन अंतिर मिर्णा नयाले क्या लेगा यह देखना कापी महत् तो बिल्कुल ADJ की हत्या आज दिन भर सुर्ख्यों में रही देश भर में इस खबर ने बावाल मचा दिया और इस खबर से जोड़ी तमाम जानकारी लगतार.in पर एविलेबल है और इस खबर के जिब्सक्रिप्शन में भी आप उन खबर को देख सकते हैं जुड़े रहि और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं बने रहे लगतार.in के साथ